इस तरीके का इंजेक्शन होगा इसके इंदर B1, B6, B12 और साथ में D-Penthenol इस तरीके के चीज़े दी होगी अब हमारा यानि आज का वीडियो है कि MBA इंजेक्शन को बेटनीरिन AQ इंजेक्शन के साथ कमबाइन कर सकते हैं नहीं कर सकते तो ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि दोनों यानि इसके अंदर B1 और B6 और B12 साथ में D-Penthenol है जो की तागत यानि कोपोचल की कमी को पूरा करने के लिए प्रोटीन की कमी को पूरा करने के लिए कमजोरी में इस तरीके की सिती में यानि मरीज को ड्रिप में डालकर बेटनीरिन AQ इंजेक्शन को देते हैं और यह भी MBI जो injection है यानि जो patient है उसको weakness है उस्पिटल में admit है तो drip में डालकर इस injection को भी चलाते हैं तो दोनों injection को हम combine करके नहीं दे सकते इस सिर्फ जो side effect है उसको हो सकते है मरीज को हो सकता है इसको दिक्कत ज्यादा खड़ी हो जाए तो इसकी जो market rate की बात करें तो 22 रु मिल जाएगा यह original वाला नहीं है जैरनिक injection है पर काम करेगा जो original injection होता है उसके कांच पर इदर black color से यानि MBI लिखा होगा वो original है तो इसको हम यानि bed neuron aq injection या bed neuron aq injection और MBI को हम एक साथ combine करके आइवी इंफीजन के तौर पर डिप में डालकर नहीं दे सकते तो बस आज के लिए नहीं धन्यवाब